सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel SA medicine knowledge को और साथ ही बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। Hello friends, welcome to SA medicine knowledge. दोस्तों आज बात करेंगे टेबलेट डाइथिल कार्बामाजाइन की के मार्केट में किन किन नामों से अवेलेबल है, इस टेबलेट के यूज क्या होते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, इसके अलावा बहुत सारी अन्य महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए सबसे पहले बात करते हैं टेबलेट डाइथिल कार्बामाजाइन के फेमस ब्रांड नेमों की। इसका सबसे फेमस ब्रांड नेम है hetrazan tablet, इसके अलावा banocide forte tablet और डीसी फोर्ट टेबलेट। इसके अलावा बहुत सारे ब्रांड मार्केट में अवेलेबल हैं, जो भी सस्ता मिले उसे ख़रीदा जा सकता है। अब बढ़ते हैं डाइथिल कार्बामाजाइन टेबलेट के यूज की तरफ। इसका मुख्य रूप से यूज किया जाता है हाइड्रोसील में। इसके लक्षण जैसे किसी भी प्रकार से टेस्टेड में चोट लग गई हो या बुखार ज़्यादा रहने के कारण उसमें उतर गया हो तो उसमें दर्द होती है, टेस्टेड में सूजन आ जाती है और पेशाब करने में बहुत ही ज़्यादा दर्द होती है और चलने में भी अनकम्फर्टेबल महसूस होता है। तो इसको भी ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा टेबलेट डाइथिल कार्बामाजीन का यूज किया जाता है। इसके अलावा यदि किसी पेशेंट को फाइलेरिया हो गई हो, जिसे हाथी पाँव भी कहा जाता है, ये बीमारी बॉडी के हर अंग में हो सकती है लेकिन ज़्यादातर पाँव में ही देखी गई है। इसमें बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है और दर्द होता है और जिस अंग में ये फाइलेरिया हो जाती है वो अंग बहुत ही ख़राब देखने में लगता है। इससे पेशेंट बहुत ही अनकंफर्टेबल महसूस होता है। इसको भी ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा डाइथिल कार्बामाजाइन टेबलेट का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा यदि किसी पेशेंट को इओसिनोफिलिया हो गई हो, जैसे और सूखी या खांसी, बलगम वाली खांसी आना, और बलगम वाली खांसी आने पर गले में बलगम इस तरीके से फंस जाता है जैसे खांसी आने के साथ निकलने की वजह से दर्द बहुत तेज़ होती है और पीले कलर का बलगम आता है। इसके अलावा गले के चारों ओर सूजन होना या दर्द होना, ये सभी लक्षण इओसिनोफिलिया के होते हैं। इसको भी ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा टेबलेट डाइथिल कार्बामाजीन का यूज किया जाता है। इसके अलावा भी डॉक्टर अपने अनुभव के अनुसार यदि किसी अन्य बीमारी में इस टेबलेट का यूज करें तो कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं डाइथिल कार्बामाजीन टेबलेट के डोज की तरफ। मार्केट में टेबलेट 50 मिलीग्राम 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल है। सामान्य रूप से 100 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में दो बार लेने की सलाह डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा बहुत ही आवश्यकता होने पर 100 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में तीन बार भी लेने की सलाह डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और इस टेबलेट को नॉर्मल रूप से एक एम जी प्रति के जी बॉडी वेट के अनुसार पर डोज दी जाती है। बहुत ही आवश्यकता होने पर छः मिलीग्राम पर के जी बॉडी वेट के अनुसार भी इस टेबलेट को दिया जाता है, लेकिन मैक्सिमम तीन से पाँच दिनों के लिए और बहुत ही आवश्यकता होने पर मात्र पंद्रह दिनों के लिए ही इस टेबलेट का यूज किया जाता है। अब बढ़ते हैं डाइथिल कार्बामाजीन टेबलेट के साइड इफेक्ट की तरफ। सामान्य रूप से इस टेबलेट के किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं देखे गए हैं। ओवरडोज होने पर इस टेबलेट के ज़्यादातर साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे ज़्यादा कमजोरी होना, लीवर में सूजन आ जाना, लीवर डैमेज हो जाना, भूख ना लगना, वीकनेस होना।
यदि ये या इसके अलावा भी किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट दिखें तो टेबलेट डाइथिल कार्बामाजाइन का यूज बंद करें और अपने डॉक्टर से मिलें, जिससे इस टेबलेट की जगह पर कोई दूसरी टेबलेट लिखी जा सके और पेशेंट को किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट का सामना न करना पड़े। तो दोस्तों, ये कंप्लीट वीडियो डाइथिल कार्बामाजाइन के यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। Thank you friends.